Hello guys, welcome to Decode Exam Defence. मैं हूं नूरुस सलाम, मैं स्वागत करता हूं आपका डिकोड एग्ज़ाम DEFENCE में। जैसा कि दोस्तों आप लोग जानते हैं, डिकोड एग्ज़ाम DEFENCE में हम लोग पिछले कई दिनों से DEFENCE के एग्ज़ाम से रिलेटेड सारी चीज़ों को करा रहे हैं। तो उसी में हम आज एक और टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है BLOOD CIRCULATORY SYSTEM। तो फ्रेंड्स, आज के टॉपिक का नाम है BLOOD CIRCULATORY SYSTEM। और अगर हम BLOOD CIRCULATORY SYSTEM की बात करते हैं तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। चाहे आप सीडीएस देख लो, एनडीए देख लो, अभी देखिए दिसंबर में असिस्टेंट कमांडेंट का एग्ज़ाम लगा है, तो सबके पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो आज हम BLOOD CIRCULATORY SYSTEM के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों, अगर हम बात करते हैं BLOOD CIRCULATORY SYSTEM, तो BLOOD CIRCULATORY SYSTEM जो होता है वो दो तरह का होता है, एक ओपन और दूसरा होता है क्लोज्ड। एक होता है खुला तंत्र। खुला तंत्र मतलब एक ऐसा तंत्र जहां पर आपके प्योर और इनप्योर blood एक साथ मिल जाते हैं। और क्लोज सिस्टम कौन सा होता है? क्लोज सिस्टम वो होता है जहां पर प्योर और इनप्योर, शुद्ध और अशुद्ध रक्त अलग-अलग रहते हैं। ठीक है, उनका कभी एक जगह पर कॉमन मीटिंग पॉइंट नहीं होता है। तो BLOOD CIRCULATORY SYSTEM, देखो हमारे बॉडी में बहुत अलग-अलग सिस्टम पाए जाते हैं, उनमें से एक इम्पॉर्टेंट सिस्टम है BLOOD CIRCULATORY SYSTEM। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि सबसे नीचे आता है सेल। सेल्स जो होते हैं वो मिलके बनाते हैं टिश्यूज़। टिश्यूज़ जो होते हैं वो बनाते हैं बॉडी पार्ट्स। ठीक है, बॉडी पार्ट मिलके बनाते हैं सिस्टम, और सिस्टम मिलके बनाते हैं पूरी बॉडी को। तो आपकी बॉडी के अंदर सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है सिस्टम। बहुत सारे सिस्टम जो होता है वो अलग-अलग बॉडी पार्ट से मिलके बना होता है। हर बॉडी पार्ट में टिश्यूज़ होते हैं और वो टिश्यूज़ सेल से मिलके बने होते हैं। तो सेल से शुरू करते हुए ऊपर ना जाने की बजाय हम सिस्टम से नीचे की तरफ आते हैं, तो ये अप्रोच थोड़ा आसान और इजी गोइंग होती है। तो हम इसी अप्रोच को लेकर यहाँ पर दोस्तों चल रहे हैं और हम देखेंगे कि क्या-क्या चीज़ें आपके एग्ज़ाम के लिए ज़रूरी हैं, उन सब चीज़ों को हम यहाँ पर डिस्कस करते हुए चलेंगे। तो चलिए आज के टॉपिक को, BLOOD CIRCULATORY SYSTEM को डिस्कस करते हैं और इसको जानते हैं। BLOOD CIRCULATORY SYSTEM की अगर हम बात करें, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, BLOOD CIRCULATORY SYSTEM हमारे पास जो है वो एक ऐसा सिस्टम होता है जहाँ पर आपका blood जो होता है उसको पंप करने का काम करता है। मतलब इसमें तीन चीज़ें होती हैं। पहली चीज़ होती है blood, दूसरा होता है हार्ट और तीसरा होता है ब्लड वेसल्स। तीनों का जो कॉम्बिनेशन होता है वही आपका BLOOD CIRCULATORY SYSTEM कहलाता है। इसे याद रखिएगा। तो BLOOD CIRCULATORY SYSTEM की जब हम बात करते हैं तो BLOOD CIRCULATORY SYSTEM हमारे पास जो यहाँ पे पीछे दिया हुआ है, ये आपका एक कॉम्बिनेशन होता है। किस चीज़ का कॉम्बिनेशन होता है? blood, हार्ट और ब्लड वेसल। जैसे आपके घरों में पानी चढ़ाने के लिए मोटर होता है ना, बाहर से पानी लाते हो, मोटर क्या करता है, मोटर पानी को पंप करके अंदर आपकी टंकी में भरता है बाहर की लाइन से, ठीक है। सेम उसी तरह से हमारे पास मोटर की जगह होता है हार्ट, है ना। हार्ट क्या करता है, हार्ट भी पंप करता है। क्या पंप करता है? वाटर को पंप करता है, नहीं सॉरी, blood को पंप करता है। और blood को पंप करके कहाँ से लाता है? आपके बॉडी के एक पार्ट से दूसरे पार्ट तक ले जाता है। जैसे पानी को पंप करने के लिए आपको पाइप चाहिए होते हैं, उसी तरह से आपको blood को पंप करने के लिए क्या चाहिए होंगे? blood को पंप करने के लिए ब्लड वेसल्स चाहिए होंगे। क्या चाहिए होंगे? ब्लड वेसल्स, है ना। ये हार्ट तो पता ही है आपको, है ना, और blood. तो आपके BLOOD CIRCULATORY SYSTEM जिसकी खोज विलियम हार्वे ने की थी, है ना, उसके तीन मुख्य भाग होते हैं, blood, heart and blood vessels. वैसे और भी पार्ट होते हैं, लेकिन मेन स्टैंडर्ड तरीके से आप इन तीन पार्ट पर अगर थोड़ा सा फोकस कर लोगे तो एग्जाम में आपको यहाँ से क्वेश्चन मिल जाएगा। तो हम आज जो पढ़ेंगे वो हम पूरा blood वाले पार्ट को पढ़ेंगे, देखेंगे कि blood क्या होता है और इससे क्या-क्या क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन सकते हैं, किस-किस तरीके से बन सकते हैं, उन सब चीज़ों को हम डिस्कस करते हुए चलेंगे। तो जुड़ जाइए और हमसे कनेक्ट हो जाइए। हाँ, आगे बढ़ने से पहले एक बात बता दूं, वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी जल्दी से कनेक्ट हो जाइए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हर वीडियो का पूरा नोटिफिकेशन मिलता रहे, साथ ही साथ सारी पीडीएफ मिलती रहे। चलिए शुरू करते हैं blood की बात। तो what is a blood? Blood क्या होता है? जब हम blood की बात करते हैं तो पीछे लिखा हुआ है blood क्या होता है, रुधिर क्या होता है। तो देखो ये आपका पूरा blood का पूरा सिस्टम है, ठीक। लेकिन जब हम इसको अलग-अलग पार्ट में बांटते हैं तो इसमें तीन बेसिक चीज़ें आती हैं, प्लाज्मा, एंथ्रोसाइट, ल्यूकोसाइट, इस तरह से कई सारी चीज़ों में डिवाइड हो जाता है। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे बनता है what is blood. तो blood एक संयोजी ऊतक होता है। It is an connective tissue, connective tissue.
ठीक, इसकी पीएच वैल्यू कितनी होती है? इसकी पीएच वैल्यू सेवन होती है। सेवन होने का मतलब क्या है? देखो किसी भी चीज़ की पीएच वैल्यू अगर सेवन है तो वो <coughs> न्यूट्रल होता है। क्या होता है? न्यूट्रल, उदासीन। ठीक है, अगर सात से कम है तो उसकी जो नेचर होगा या उसकी प्रकृति जो होगी वो एसिडिक होगी, और अगर सात से ज़्यादा है किसी भी चीज़ की वैल्यू तो उसकी जो नेचर या प्रकृति होगी वो आपका बेसिक होगा। बेसिक मतलब क्षारीय होगा, इसे याद रखिएगा। तो अगर इस तरह से देखा जाए तो हमारे रुधिर का पीएच मान 7.4 है, तो ये हल्का क्षारीय होता है। ठीक है, ये कैसा होता है? ये हल्का क्षारीय होता है, इसे याद रखिएगा। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं। इसका कार्य क्या होता है भाई? इसका सबसे इम्पोर्टेंट काम होता है बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन रखना। The main work of blood is to control body temperature. दूसरा, ट्रांसपोर्टेशन करना। क्या करना? ट्रांसपोर्टेशन करना, संचरण करना। किस चीज़ का भाई? मिनरल्स का, हार्मोन्स का, ठीक है, ऑक्सीजन का, ठीक है, एक्सेट्रा। जितनी भी चीज़ें आपकी बॉडी में रहती हैं उन सब चीज़ों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने का काम कौन करता है? आपका blood. तो blood is an connecting tissue. इसकी पीएच वैल्यू 7.4 होती है। इसका मेन काम होता है बॉडी टेम्परेचर को कंट्रोल करना। और दूसरी चीज़ क्या होती है? ये ट्रांसपोर्टेशन करता है किसका? मिनरल्स का, हार्मोन्स का, ऑक्सीजन का, है ना। बॉडी से मिनरल्स को एक जगह से दूसरी जगह ले जाना, हार्मोन्स को एक जगह से दूसरी जगह ले जाना, विटामिन्स को एक जगह से दूसरी जगह ले जाना, ऑक्सीजन को एक जगह से दूसरी जगह ले जाना, इन सब चीज़ों का काम किसके ऊपर होता है? blood के ऊपर। blood में जो हीमोग्लोबिन, blood का मेन कंपोनेंट होता है हीमोग्लोबिन। क्या होता है? हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन जो होता है वो ऑक्सीजन के साथ मिलकर ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाता है और बॉडी में जहाँ जहाँ भी ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है वहाँ पे पहुँचाता रहता है, और वहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड को रिसीव करता है और उसके साथ वापस मिलता है और बनाता है कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन, और कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बॉडी से बाहर आकर कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर कर देता है। तो इस तरह से देखा जाए तो ऑक्सी हीमोग्लोबिन और कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन मिलकर पूरा ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड के बैलेंस को बॉडी में बनाए रहते हैं। और इसमें मेन काम किसका होता है? हीमोग्लोबिन का। तो haemoglobin is the main component of your blood. ठीक है, चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं। blood क्या होता है, इससे क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, what is the definition, what is the work of blood, we all discuss all this thing. Now we move forward and check out the composition of blood, रुधिर की संरचना।
जब हम blood की कंपोजिशन पर काम करते हैं, बात करते हैं, तो blood में दो चीज़ होती है, पहला प्लाज्मा और दूसरा blood corpuscles. Blood is made up of two things, first is plasma. अगर आप पूरे blood को 100% लोगे तो इसमें लगभग 55 से 60% तक आपका प्लाज्मा पाया जाता है। लेकिन जब हम बात करते हैं कि बचे हुए पार्ट को क्या कहते हैं, तो उसे बोलते हैं ब्लड कॉर्पिकल्स या रुधिराणु, है ना, इसे याद रखिएगा, ब्लड कॉर्पिकल्स या रुधिराणु, ठीक है। अब प्लाज्मा जो होता है वो कलरलेस होता है। कैसा होता है? कलरलेस, इसमें कोई रंग नहीं होता है, रंगहीन होता है। और इसमें तीन चीज़ें मिली होती हैं, ठीक है, कार्बनिक कंपोनेंट, ऑर्गेनिक कंपाउंड, ठीक है, वाटर एंड इनऑर्गेनिक कंपाउंड, ठीक है। कार्बनिक तत्व या कार्बनिक यौगिक, अकार्बनिक यौगिक और आपका वाटर, इन तीनों का पूरा कंपोजिशन यहाँ पर मिलता है। इसका मेन एरिया वाटर है, लगभग पूरे प्लाज्मा में नब्बे बानवे परसेंट वाटर होता है, इसे याद रखिएगा। फिर इसका दूसरा पार्ट आता है blood corpuscles which contain forty to forty five percent of total, है ना। इसके तीन हिस्से होते हैं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी एंड प्लेटलेट्स। नाम आप लोगों ने सुना होगा, कई बार पढ़ा होगा, एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चंस भी बने होंगे और उनमें से कई सारे क्वेश्चंस का जवाब आप जानते भी होंगे, ठीक है। तो blood में प्लाज्मा के अलावा ब्लड कॉर्पिकल्स होता है, उसके तीन हिस्से होते हैं, आरबीसी। आरबीसी का full form red blood cell, या इसे प्यार मोहब्बत से साइंटिफिकली हम एरिथ्रोसाइट्स बोलते हैं, ठीक है। दूसरे नंबर पे आता है डब्ल्यूबीसी। डब्ल्यूबीसी मतलब white blood cell. White blood cell की अगर हम बात करते हैं तो इसे प्यार मोहब्बत से हम ल्यूकोसाइट भी कहते हैं। और फिर तीसरे नंबर पे आता है प्लेटलेट्स, ठीक है, इसे हम प्यार मोहब्बत से थ्रोम्बोसाइट भी बोलते हैं। तो ये आपका blood का पूरा कंपोजिशन आपके सामने है, आपको दिख रहा होगा। इजी गोइंग है, ज़्यादा वो नहीं है। दो पार्ट में पूरा blood डिवाइड है, फिर उसके सब डिवाइडेशन तीन प्लस तीन टोटल छः हिस्से हैं। इनको याद रखोगे तो ज़्यादातर चीज़ें आप कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं और एक बार जो ब्लड कॉर्पिकल्स हैं, हैं उन सब का एक कंपैरिजन चार्ट देख लेते हैं। कंपैरिजन चार्ट मतलब अगर हम इनको कंपेयर करते हैं तो इससे क्वेश्चन बनते हैं। आरबीसी, इसका साइंटिफिक लिंक एरिथ्रोसाइट होता है और ये बनता कहाँ है? ये बनता है आपका बोन मैरो में, बोन मैरो में, अस्थि मज्जा में। इसका मेन काम क्या होता है? हीमोग्लोबिन बनाना। हीमोग्लोबिन 120 दिन तक जीवित रह सकता है। समान व्यक्ति के, समान व्यक्ति के शरीर में इसकी संख्या 50 से 55 लाख के करीब होती है।
कितनी होती है? पचास से पचपन लाख। ठीक है, आपके शरीर में आरबीसी ज़्यादा होने पर आपको कौन सी बीमारी हो सकती है? पॉलीसीथीमिया। और अगर आपके शरीर में आरबीसी की वैल्यू कम होती है तो आपको बीमारी होती है एनीमिया या रक्त अल्पता। ये याद रखिएगा, कौन सी बीमारी कब होगी ये ध्यान रखना। और ये जो निर्माण हो रहा है बोन मैरो में, तो ये अपने आप को 120 दिन बाद ख़त्म कहाँ करेंगे? प्लीहा या स्प्लीन में। इसीलिए आरबीसी का ग्रेवयार्ड, ठीक है, ग्रेवयार्ड या कब्रिस्तान किसे कहा जाता है? ग्रेवयार्ड या कब्रिस्तान की जब हम बात करते हैं तो इसकी ग्रेवयार्ड या कब्रिस्तान किसे कहा जाता है? प्लीहा को। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं, अगले उस पर चलते हैं डब्ल्यूबीसी। डब्ल्यूबीसी की जब हम बात करते हैं तो इसे हिंदी में श्वेत रुधिर कणिकाएं या वाइट ब्लड सेल भी कहा जाता है। इसका फॉर्मेशन कहाँ होता है? अस्थि मज्जा या बोन मैरो में होता है। इसका मेन काम क्या होता है? इसका मेन काम होता है बॉडी का इम्यूनिटी सिस्टम या रोग प्रतिरोधक क्षमता को बनाना। और इसका जीवन काल जो होता है, जीवन काल लगभग 10 से 13 दिन होता है। इसका 120 दिन होता है, इसका 10 से 13 दिन होता है। सामान्य व्यक्ति के शरीर में इसकी जनसंख्या चार पाँच हज़ार से नौ हज़ार के बीच में होती है। आपके शरीर में डब्ल्यूबीसी की वैल्यू बढ़ने पर आपको कौन सी बीमारी हो सकती है? ल्यूकीमिया, है ना, इसे आप ब्लड कैंसर भी बोलते हो। और अगर ये वैल्यू कम होती है तो आपका इम्यूनिटी सिस्टम बेकार हो जाता है, जिससे आपको कोई भी बीमारी हो सकती है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं और देखते हैं प्लीहा। प्लीहा जो है, प्लीहा में ये डब्ल्यूबीसी अपने आप को एंड करता है। डब्ल्यूबीसी का अंत कहाँ होता है? प्लीहा में। चलिए आगे बढ़ते हैं, तीसरे नंबर पे आते हैं प्लेटलेट्स। प्लेटलेट्स मतलब आपका थ्रोम्बोसाइड फॉर्मेशन कहाँ होता है? बोन मैरो में। कहाँ होता है? बोन मैरो में। ठीक है, इसका मेन काम क्या होता है? ब्लड या रुधिर का थक्का, क्लॉटिंग करना। आमतौर पर <clears throat> चोट लगने पर, आमतौर पर होता क्या, आमतौर पर जब चोट लगती है तो चोट लगने पर आप अगर ब्लड को बहने देते हो तो दो से तीन मिनट के अंदर या पाँच सात मिनट के अंदर अधिकतम आपका ब्लड क्लॉट कर जाता है। ठीक, लेकिन जब प्लेटलेट्स कम होता है तो ये थक्का नहीं जम पाता है। और आमतौर पर प्लेटलेट्स का जीवन काल आपके शरीर में सात से दस दिन होता है। आपके शरीर में प्लेटलेट लगभग तीन लाख से ज़्यादा होती है, लगभग तीन लाख से ज़्यादा होती है। प्लेटलेट्स अधिक होने पर आपके शरीर में हृदय संबंधित रोग या हार्ट रिलेटेड डिजीज़ होती है, और कम होने पर आपको बीमारी होती है कौन सी? डेंगू। और ये अपने आप को अंत कहाँ करता है? प्लीहा में जाकर, ठीक है। प्लेटलेट्स आपको एंड करता है प्लीहा में। तो सब चीज़ों का एंड कहाँ हो रहा है? प्लीहा में, इसे याद रखिएगा। चलो यहाँ से आगे बढ़ते हैं और classification ऑफ ब्लड ग्रुप के बारे में बात करते हैं। जब हम ब्लड ग्रुप को classification की बात करते हैं तो who give the classification of blood group, तो आपके दिमाग में एक नाम आएगा जिसका नाम है, जिस व्यक्ति का नाम है, देखिए ये व्यक्ति बने हुए हैं, इनका नाम है कार्ल लैंडस्टीनर, ठीक है। रुधिर का वर्गीकरण सबसे पहले किसने किया? ये क्वेश्चन कई बार पेपरों में आ चुका है, तो आपको ये याद रखना है। रुधिर का वर्गीकरण सबसे पहले किया कार्ल लैंडस्टीनर ने। कब किया? उन्नीस सौ एक। इन्होंने दो ब्लड ग्रुप बताया, एक सर्वदाता एक सर्वग्राही, इसे याद रखिएगा, ठीक है, इसे ध्यान रखना। ये इन्होंने ब्लड ग्रुप बताया। इन्होंने बहुत कॉमन चीज़ों पर चीज़ों को चलाया। इन्होंने देखा कि जब किसी व्यक्ति को चोट लगती है तो उसमें दो संभावनाएं होती हैं। जब उसको ब्लड दिया जाता है या तो वो बच जाता है या फिर मर जाता है। तो बच गया इसका मतलब उसको उसका ब्लड मिल गया, <coughs> किसी और का ब्लड मिल गया। चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं और देखो ब्लड ग्रुप सबके पास, सबका ब्लड ग्रुप अलग अलग होता है, सब अपने अपने ब्लड ग्रुप बताइए, है ना। कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा, ए होगा, किसी का बी होगा, किसी का ए बी होगा, किसी का बी होगा। लेकिन जब आप ब्लड ग्रुप लिखते हो तो आता है A plus O plus B plus A, A minus B minus O minus. तो ये माइनस प्लस क्या लगा? तो ये माइनस प्लस है आपका R H factor. R H factor का कॉन्सेप्ट बहुत पुराना है, ठीक है। इसकी खोज, इसकी खोज कार्ल लैंडस्टीनर और उनके सहयोगी अलेक्जेंडर वीनर ने उन्नीस सौ चालीस में किया था। इन्होंने एक बंदर पकड़ा, है ना, ये देखो बंदर की तस्वीर बनी हुई है, है ना, देखो ये वही बंदर है जो आपने अक्सर देखे होंगे। इस बंदर का नाम था रीसुस बंदर। रीसुस बंदर को इन्होंने पकड़ा और उसके ब्लड को देखा तो उसके ब्लड में एक नया प्रोटीन पाया गया। अब इस प्रोटीन का नाम क्या रखा जाए, तो उस प्रोटीन का नाम इसी बंदर के शुरू के दो अल्फ़ाबेट आर एच पकड़कर उसका नाम रख दिया आर एच फैक्टर। पहले बंदर में ढूंढा गया है प्रोटीन, फिर लेटर ऑन जब पूरे वर्ल्ड पे बहुत सारे ब्लड ग्रुप पर ये रिसर्च चली तो देखा गया बहुत से लोगों में ये फैक्टर पाया जा रहा है, लगभग नब्बे परसेंट लोगों में ये फैक्टर पाया जा रहा है। तो जिनमें ये फैक्टर पाया जाता है वो आर एच पॉजिटिव और जिनमें नहीं पाया जाता है वो आर एच निगेटिव, ठीक है। इसे याद रखिए कि आर एच फैक्टर का एक बेसिक फैक्ट है, ठीक है। और इससे क्वेश्चन बन जाता है, वो क्वेश्चन हम बात कर लेते हैं।
ठीक है, आगे बात करेंगे। चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं और ब्लड ग्रुप के बारे में बात करते हैं। ठीक है, ठीक, ब्लड ग्रुप देखो यहाँ पे पूरा टेबल बना हुआ है, आप इस टेबल को देख सकते हो, ध्यान कर सकते हो, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, आराम से समझ सकते हो। ठीक है, मम्मी पापा में से एक का ब्लड ग्रुप ए हो, एक का बी हो, या एक का क्या हो, दूसरे का क्या हो, इस तरह के क्वेश्चन बनते हैं। यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा रिपीट होने वाला और सबसे ज़्यादा बार आने वाला क्वेश्चन है, हम उस क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे, हम उस क्वेश्चन को देखेंगे, समझेंगे और उस पर विचार करेंगे। ठीक, चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन आता है कि अगर मदर फादर में से, है ना, आपके मम्मी पापा में से एक का ब्लड ग्रुप ए हो और दूसरे का ब्लड ग्रुप बी हो, तो बच्चों में क्या ब्लड ग्रुप हो सकता है? ये क्वेश्चन इतनी बार पेपर में आ चुका है, इतनी बार पेपर में आ चुका है कि जिसका कोई भी इंतहा नहीं है, है ना। अब देखिए, जिसका कोई भी आप काउंट नहीं कर सकते हैं। और इसका सही जवाब क्या है? अगर मदर फादर में से किसी एक का ब्लड ग्रुप ए हो या दूसरे का बी हो, तो बच्चों में कौन सा ब्लड ग्रुप होगा? कोई भी, एनीवन, ठीक, कोई भी हो सकता है, ए ओ बी ओ ए बी, कुछ भी हो सकता है। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन, यदि माता पिता में से एक का रुधिर वर्ग ओ हो, दूसरे का रुधिर वर्ग ए बी हो, मतलब एक सर्वदाता हो दूसरा सर्वग्राही हो। ठीक है, सर्वदाता कौन होता है? ओ माइनस। सर्वग्राही कौन होता है? ए बी प्लस। लेकिन आप याद क्या करते हो? ओ, है ना, ओ दो होते हैं, O plus O minus, A B दो होता है, A B plus A B minus. अब देखो, ओ प्लस सर्वदाता क्यों नहीं है और ओ माइनस क्यों है? क्योंकि इसमें आर एच फैक्टर नहीं पाया जा रहा है। तो ओ एच या ओ प्लस जो है, ओ प्लस जो है वो सबको ब्लड ग्रुप दे सकता है, लेकिन ओ माइनस को नहीं दे सकता। ओ माइनस सबको दे सकता है और ओ माइनस को भी दे सकता है, तो ये याद रखिएगा। अब दूसरा क्वेश्चन ये आता है, दूसरा क्वेश्चन ये आता है कि मदर फादर में से एक सर्वदाता हो दूसरा सर्वग्राही हो, तो बच्चों में कौन सा ब्लड ग्रुप होगा? ये वो केस है जब बच्चों में माता पिता का ब्लड ग्रुप नहीं होता है, या तो उसमें ए होगा या फिर बी होगा। ओके फ्रेंड्स, ये याद रखिएगा। अब देखिए, ये तो हमने बात कर लिया ब्लड कॉम्बिनेशन, ब्लड कॉम्बिनेशन बहुत देख लिया, बहुत अच्छे से समझ लिया, इसको रिवाइज करिएगा। अगली क्लास में हम बात करेंगे ब्लड रिलेटेड डिजीज़ और उस पर चर्चा करेंगे कि वो कौन-कौन से ब्लड से होने वाली बीमारी हैं और उनसे क्या-क्या आपके पेपर में क्वेश्चन बन सकता है, है ना। आज हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि धीरे-धीरे करके बायो को समझना है, है ना। हर एग्जाम में आता ही है तो बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। आपके कमेंट हमारे लिए बहुत वैल्यूएबल है। दोस्तों को बताइए, लोगों से शेयर करिए और डिकोड एग्जाम के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ओके गाइस, चलिए आज के इस सेशन को हम यहीं पर एंड करते हैं। जय हिंद।